इनकंसीवेबल वर्ड का मीनिंग क्या होता है? कोई ऐसी चीज़ जो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, कोई ऐसी चीज़ जो आप सोच भी नहीं सकते, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं inconceivable, means impossible to imagine और थिंक ऑफ, जिसको हम इमेजिन भी नहीं कर पा रहे हैं। लास्ट में ए बी एल ई लग रहा है तो part of speech is adjective. अगला वर्ड है फ्लैग्रेंट। फ्लैग्रेंट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? बहुत ही गंदी तरीके से, मतलब बहुत ही ख़राब तरीके से लोगों को डिसरिस्पेक्ट किया गया, लॉज तोड़े गए, बहुत ही शेमलेस तरीके से, बहुत ही ख़राब तरीके से, उसको हम क्या बोलते हैं? फ्लैग्रेंट। इस वर्ड के ऊपर स्टार मार्क कीजिएगा, ये एक नेगेटिव टोन का शब्द है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? एडजेक्टिव। सॉर्डिड, सॉर्डिड भी क्या होता है? बहुत ही ख़राब, घिनौना, कोई ऐसी चीज़ जो बहुत ख़राब हो उसको क्या बोलते हैं? सॉर्डिड। ये भी पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? ये भी पार्ट ऑफ स्पीच एडजेक्टिव है। पैसेज को देख के समझ में आ रहा है कि कुछ बहुत ख़राब चीज़ की बात हो रही है और ऑथर जो है खूब सारा क्रिटिसाइज़ करने वाले हैं, है ना। शब्दों को देख के ये टोन समझ में आ रही है। बिजारे, बिजार वर्ड का मीनिंग क्या होता है? बहुत ही अजीब, वेरी स्ट्रेंज, अनयूजुअल, बहुत अजीब चीज़ को क्या बोलते हैं? बिजार। ये भी एडजेक्टिव है। फ्रिंजेस, फ्रिंजेस होते हैं वो लोग जो कम इम्पॉर्टेंट हैं या किसी ग्रुप के वो एरिया के लोग जो बहुत कम इम्पॉर्टेंट है, उसको क्या बोलते हैं? फ्रिंजेस, जो आउटर पार्ट है, दैट इज फ्रिंजेस। ये पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? ये जो शब्द है, ये वर्ड हमारा नाउन है। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है लूप होल। लूप होल का मतलब क्या? कोई मिस्टेक हो गई बीच में, कोई प्रॉब्लम हो गई, या फिर होता क्या है जनरली बचने के लिए कोई रास्ता, उसको क्या बोलते हैं? Loop hole. फॉर एग्जाम्पल कोई लॉ बनाया, उसमें आपको एक पॉइंट मिल गया, एक प्रॉब्लम मिल गई कि हाँ इसका इस्तेमाल कर सकते हैं तब हमारे लिए अच्छा होगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लूप होल, एक मिस्टेक जो जिसकी वजह से लोग जो है अवॉइड कर पाते हैं किसी भी चीज़ को, उसको हम लूप होल बोलते हैं। क्या आवाज़ क्लियर नहीं आ रही क्या? एक बार चेक कर लेते हैं, जो बच्चे कह रहे हैं मैम साउंड कम है। ओके, अब ठीक है साउंड। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज क्रोनिक। इसमें रूट वर्ड क्या है क्रोनिक में? क्रोनिक में रूट वर्ड है क्रोन। क्रोन रूट वर्ड का मतलब होता है टाइम। क्रोन रूट वर्ड का मीनिंग होता है टाइम। तो क्रोनिक वर्ड का मीनिंग क्या हो गया? क्रोनिक जो बहुत लंबे टाइम से चलता हुआ है उसको हम क्या बोलते हैं? Chronic. For example chronic diseases होती हैं, जैसे बहुत सारे लोगों के अंदर डायबिटीज़ बहुत लंबे टाइम से होती है, ब्लड प्रेशर बहुत लंबे टाइम से होता है, तो ये क्रोनिक डिसीजेज हैं, मीन्स बहुत लंबे टाइम से चलती आ रही है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव। टैंटामाउंट पे डबल स्टार मार्क कीजिएगा, very important word. Tantamount means लगभग इक्वल होना, कोई चीज़ टैंटामाउंट है किसी चीज़ के तो बराबर है, इक्वल है, उसका भी उतना ही इम्पैक्ट है जितना बाकी चीज़ों का इम्पैक्ट है। ये वर्ड भी हमारा क्या है? ये शब्द भी हमारा एडजेक्टिव है।
कोई चीज़ फूल प्रूफ होती है, इसका मतलब क्या है कि उसमें कुछ गलत नहीं हो सकता, वो बहुत विश्वसनीय है, आप उसके ऊपर पूरा का पूरा विश्वास कर सकते हो, उसको गलत तरीके से कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता, उसको हम क्या बोलते हैं? फूल प्रूफ। मीन्स इतनी सिंपल है, इतनी ईजी है कि वो गलत हो ही नहीं सकती। ऐसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं? फूल प्रूफ। ये भी पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? एडजेक्टिव है। क्रशिंग, बहुत ही सिवियर, बहुत ही तेज़, तीव्र, दैट इज़ क्रशिंग। ये भी क्या है? ये भी एडजेक्टिव है। समझ आई इतनी vocabulary सभी को? आगे बढ़ते हैं। डेटरेंट, डेटरेंट माने कोई चीज़ जो किसी चीज़ को रोकती है, उसको बोलते हैं हम डेटरेंट। तो डेटरेंट मीन्स रोकने वाला। तो बहुत बार क्या होता है, जब हम एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हैं तो जो हम बार बार डीमोटिवेट हो जाते हैं, वो एक डेटरेंट की तरह काम करता है हमारी सक्सेस में, हमें सक्सेसफुल होने से रोकता है। Part of speech is adjective. Phrases पे आते हैं। Blow the lid off something. कोई चीज़ है छुपी हुई थी इसके अंदर, आपने क्या किया, उसका ढक्कन उठा के फेंक दिया। इसका मतलब क्या हुआ, वो चीज़ अब सबके लिए विजिबल हो गई। इसका मतलब कोई चीज़ जो सीक्रेट थी वो अब आपने सबको बता दी। होता है ऐसा, आपके दोस्त ने आपको कान में आके बताया था कि मैं तुझे बता रहा हूँ, तू किसी को मत बताइयो कि मुझे ना उस पर क्रश है, बट आपने क्या किया, you blew the lid of it, आपने सबको बता दिया, पूरे कॉलेज को अगले दिन पता चल गया। तो that is blow the lid off something. Come to light, the entire college knew about it. तो ये सारी की सारी चीज़ें पूरे कॉलेज को पता चल गई, तो इट केम टू लाइट मतलब सामने आ जाना, वही सीक्रेट डिस्कवर हो जाना। Slip through the cracks, slip through the cracks का मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ नोटिस ही नहीं हुई, कोई चीज़ बच के निकल गई, उसको बोलते हैं स्लिप थ्रू द क्रैक्स। तो कोई चीज़ बच के निकल गई। एक फ्रेजल वर्ब यूज़ हुआ है टॉय विद। टॉय विद का मतलब क्या होता है, किसी आइडिया के बारे में सोचना, किसी प्लान के बारे में सोचना, उसको कंसिडर करना, दैट इज टॉय विद।